हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ maruti suzuki baleno delta car की। अगर की की बात करें तो आपको नॉर्मल लॉक और अनलॉक के साथ आपको कार की की मिल जाएगी। कार के अगर फ्रंट में बात करें तो आपको बम्पर पर ही ब्लैक का ट्रीटमेंट देखने को मिलेगा, जो कार में काफ़ी अच्छा लगता है। फ्रंट्स में आपको बड़ी सी ग्रिल, साथ में सुजुकी का बड़ा सा लोगो, ग्रिल के नीचे ही आपको क्रोम मिल जाती है, जो कार को एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करती है। बलेनो आपको बेस मॉडल से ही प्रोजेक्टर हेडलैम्प देती है, जो कि एक अच्छी बात है। ये बम्पर प्रोटेक्टर जो कि एक एसेसरीज़ का पार्ट है, इसके लिए आपको अलग से पे करने होंगे। कार की अगर फ्रंट की बात करें तो कार फ्रंट से ही देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। Baleno delta में आपको स्टील व्हील के साथ अपोलो के एक सौ पचासी पैंसठ आर पंद्रह के टायर मिल जाते हैं। व्हील कवर आपको कार में साथ में ही मिलते हैं। कार की अगर साइड की बात करें तो आपको बॉडी कलर में ओ आर बी एम मिल जाते हैं, साथ में ही ओ आर बी एम पर ही आपको इंडिकेटर मिलता है, जो देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। कार की अगर साइड की बात करें तो साइड से कार बहुत प्यारी लगती है। खिड़की पर आपको ब्लैक ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके से इसके हैंडल बॉडी कलर मिलते हैं। ये भी एक एसेसरीज का पार्ट है। नीचे देखें तो आपको ये डोर क्लाइडिंग मिलेगी, ये भी एक एसेसरीज का ही पार्ट है। पीछे से भी कार देखने में काफ़ी सुंदर है। कार में आपको पीछे की तरफ स्पॉइलर भी मिल जाता है, नॉर्मल एंटीना आपको मिल जाएगा। एक बार आप कार का साइड से लुक चेक कीजिए। इसकी एसेसरीज की जानकारी नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगी। फ्रंट बोथ डोर पर आपको वाटर बॉटल के लिए स्पेस मिल जाएगा। यहाँ पर आप थोड़ा बहुत अपना और सामान रख सकते हैं। चारों डोरों पर आपको स्पीकर दे रखे हैं, जिसकी क्वालिटी ठीक है। अगर ड्राइवर साइड सीट की बात करें तो आपको नॉर्मल रिक्लाइनिंग और स्लाइडिंग आपको बोथ ड्राइवर और को ड्राइवर सीट मिल जाएंगी। फ्रंट में आपको बोनेट ऊपर करने के लिए फ्यूल के लिए दे रखे हैं। यहाँ पर आपको स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाएगा। हेडलाइट के कंट्रोल्स, आप ऊपर या नीचे कैसी आप लाइट चाहते हैं। यहाँ से आप इंडिकेटर वगैरह को आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
अगर कार के इंटीरियर की बात करें तो आपको ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा डैशबोर्ड पर। थोड़ा सा ही आपको पियानो कलर दे रखा है जो देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। एट स्क्रीन की आपको एंड्रॉयड ऑटो कार प्ले के साथ टच स्क्रीन, कार के ब्लोअर हज़ार लाइट के लिए। क्लाइमेट कंट्रोल की बात करें तो आपको इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, जिसके सारे स्विच यहाँ पर दे रखे हैं। नीचे आपको चार्जर के लिए सॉकेट मिल जाएगा और यूएसबी वगैरह के लिए 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट। फ्रंट में आपको दो कप होल्डर मिल जाएंगे। मैनुअली 5 स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है। कार के अगर स्टीयरिंग की बात करें तो आपको टिल्ट स्टीयरिंग मिल जाएगा। टेली स्पोक का इसमें कोई ऑप्शन नहीं दे रखा है। ऑडियो माउंट कंट्रोल, यहाँ से आप फ़ोन को पिकअप या काट सकते हैं। कुछ इस तरह से इसका मीटर मिलता है। यहाँ पर आपको वाइपर्स के कंट्रोल मिल जाएंगे। कुछ इस तरह से आपको इसका मीटर देखने को मिलेगा। आप चाहें तो इसे यहाँ से बंद या चालू भी कर सकते हैं। ये मैंने बंद करा तो आप देखिए ये सामने मीटर पे इसकी लाइट आ गई। फ्रंट आपको day and night adjustable O R V M, कुछ इस तरह की आपको रूफ लाइट मिल जाएगी, तो देखने में एक प्रीमियम लुक देती है कार को। ये आपको नॉर्मली मिलेगा। ड्राइवर्स को ड्राइवर साइड आपको मिरर देखने को मिल जाएगा। ग्लव बॉक्स की बात करें तो ना ही ज़्यादा बड़ा है ना ही ज़्यादा छोटा, मतलब मीडियम साइज़ का आपको ग्लव बॉक्स मिल जाएगा जो आपके सामान के लिए पर्याप्त रहेगा। कुछ इस तरह से इसके ब्लोअर दे रखे हैं। कार का डैशबोर्ड अगर पुरानी जनरेशन की बलेनो से बात करें तो काफ़ी प्रीमियम लगता है। ये आपको टच स्क्रीन से आप अपने फ़ोन वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा रिस्पॉन्स है इसका भी।
कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी आपको कार। कार में अगर स्पेस की बात करें तो स्पेस आपको बलेनो में काफ़ी अच्छा मिल जाता है। फ्रंट साइड मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। ये मैनुअल कार है, delta बलेनो आपको दो एयरबैग ऑफर करती है, ड्राइवर और को ड्राइवर साइड। एक बार इसका पीछे से भी स्पेस चेक कर लेते हैं। पीछे से आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। कार के पीछे मैं आ चुका हूँ। अगर स्पेस की बात करें तो मेरी हाइट पाँच फुट नौ इंच है और अगली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग सेट कर रखी है, फिर भी मुझे इसमें कोई भी लेग रूम की कमी नहीं हो रही है। हेड रूम कार में आपको काफ़ी मिल जाता है। सिक्स फीट या उससे अधिक लंबाई वालों के लिए भी कार में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फ्रंट सीट पर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे। सीट की अगर बात करें तो काफ़ी सीट जो इसकी आरामदायक है। कार की सीट पर नॉर्मली फैब्रिक का इस्तेमाल किया गया है। अगर सेंटर की बात करें तो इसमें आपको थोड़ा सा हम्प तो देखने को ज़रूर मिलेगा, तो बीच वाले के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम कर सकता है। पीछे की सीट पर आपको फिक्स हेडरेस्ट मिल जाती है। बीच के व्यक्ति के लिए कोई भी इसमें हेडरेस्ट या यहाँ पर कोई भी आर्म रेस्ट नहीं दे रखी है। चारों डोरों पर आपको सॉफ्ट टच मिल जाएगा देखने के लिए, जो एक अच्छी बात है। प्लस चारों डोरों पर ही आपको वाटर बोतल रखने के लिए स्पेस, सेंटर में आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, यहाँ पे अपना मोबाइल वगैरह रख सकते हैं। पीछे से कार का आप एक बार डैशबोर्ड देखिए। रियर की अगर बात करें तो कार में आपको नॉर्मल सी टाइप की लाइट देखने को मिल जाती है, जो कार को एक अच्छा लुक देती है। एलईडी और नॉर्मल हैलोजन के साथ आपको इसमें बल्ब मिल जाएंगे। रियर की अगर बात करें तो कार में आपको सी टाइप टेल लाइट देखने को मिल जाएंगी, जो कि एलईडी और नॉर्मल हेलोजन बल्ब के साथ आपको मिलती है। नेक्सा की बेजिंग कार में आपको पीछे डिफॉगर मिल जाती है। रियर से कार देखने में आपको कुछ इस तरीके से मिलेगी।
कार रियर से देखने में भी काफ़ी सुंदर है। अगर साइड की बात करें तो आपको कुछ इस शेप में आपको साइड कार की देखने को मिलती है। कार के बम्पर पर ही आपको चार पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे। कार के अगर बूट की बात करें तो आपको नॉर्मल अपनी की से दो बार अनलॉक का बटन प्रेस करना होगा। उसके बाद में कार में आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाएगा, जिसे प्रेस करने के बाद आप अपना बूट ओपन कर सकते हैं। काफ़ी बड़ा बूट स्पेस आपको Baleno ऑफर करती है। आपको यहाँ पर पार्सल ट्रे भी मिल जाएगी, जो कि बहुत अच्छी बात है। कार में आपको कोई भी लाइट देखने को नहीं मिलेगी। नॉर्मल अपना सामान टांगने के लिए यहाँ पर छोटा सा हुक, 318 लीटर का आपको इसमें बूट स्पेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको स्टेपनी देखने को मिलेगी, जो कि सेम साइज की मिलती है। कार का जैक, टूल, फर्स्ट किट वगैरह ये यहाँ पर रखी हुई है। कार के अगर इंजन की बात करें तो कार में आपको ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का फोर सिलेंडर इंजन मिल जाता है, जो कि 89 bhp और 113 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है।